Hello guys, SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पर बात करूंगा जो आपको सरे वर्सेस ग्लोकस्टरशायर के बीच में यहाँ पर English domestic one day cup का जो सेकंड क्वार्टर फाइनल मैच आपको खेला जाता दिखेगा उसके बारे में यहाँ पर बात करूंगा। बहुत इंपॉर्टेंट मैच है दोनों टीम के लिए। जो टीम जीतेगी वो यहाँ पर आगे जाएगी और जो टीम हारेगी वो इस टूर्नामेंट से बाहर हो जाएगी गाइज, ठीक है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है दोनों टीम्स के लिए, तो दोनों टीम्स अपना बेस्ट देने की कोशिश करेगी। मैं भी गाइस इस वीडियो में आपको एकदम अच्छे से बताने वाला हूं, दोनों टीम के सभी प्लेयर्स के मैं आपको स्टैट्स बताऊंगा, साथ में इन्फॉर्मेशन तो आपको सभी वीडियोस की तरह कमाल की जानने को मिलेगी ही। साथ में जो हमारा मेन फोकस रहेगा वो ग्रैंड लीग पर ज़्यादा रहेगा, ठीक है, यानी कि ग्रैंड लीग की पिक्स पर ज़्यादा मैं आपको बताऊंगा कि कौन से आपके लिए प्लेयर्स हैं जो कि आज के लिए आपके लिए ग्रैंड लीग के अच्छे पिक्स बनेंगे। तो चलिए गाइस वीडियो को मैं यहाँ पर स्टार्ट करता हूँ। पहले मैं आपको बता दूँ दोनों टीम का जो यहाँ पर स्क्वाड है वो सेम ही है, यानी कि दोनों टीम के यहाँ पर स्क्वाड में कोई चेंज नहीं है। तो आप यहाँ पर एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपको सेम प्लेइंग इलेवन देखने को मिल जाए। पहले विकेट कीपर से पहले गाइस यहाँ पर एक बार पॉइंट्स टेबल आप देख लीजिए, ये यहाँ पर पॉइंट्स टेबल है। यहाँ पर देखेंगे ग्लूकोस्टरशायर की टीम ग्रुप ए में चौथे नंबर पर थी, आठ में से चार मैच जीतकर, ठीक है, उनके यहाँ पर आठ पॉइंट्स थे। वहीं पर गाइस ग्रुप बी का देखेंगे तो ग्रुप ग्रुप बी में सरे की टीम आठ में से चार मैच जीतकर उनके दस पॉइंट थे। तो दोनों टीम का परफॉर्मेंस एक जैसा ही था, तो हम यहाँ पर किसी टीम को ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं मान सकते, हम यहाँ पर बैलेंस टीम ही करने की कोशिश करेंगे। अब चलिए गाइस लास्ट मैच का मैं आपको दोनों टीम का परफॉर्मेंस दिखा देता हूँ। ये सरे का लास्ट मैच का परफॉर्मेंस देख सकते हैं, बैटिंग का परफॉर्मेंस है ये, ठीक है, इससे आपको बैटिंग ऑर्डर का भी पता चलेगा। उसके अलावा गाइस ये इनका बॉलिंग का परफॉर्मेंस देख सकते हैं, ठीक है, इससे आपको ये भी पता चल जाएगा कि कौन सा बॉलर यहाँ पर कितने ओवर डाल रहा है, ये सब आपको जानने को एकदम अच्छे से मिल जाएगा। उसके अलावा ये गाइस ग्लूकोस्टरशायर का लास्ट मैच का बैटिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए, इससे आपको बैटिंग ऑर्डर का पता चलेगा इस टीम के बारे में। उसके अलावा ये बॉलिंग परफॉर्मेंस देख लीजिए, जिससे आपको बॉलिंग के बारे में पता चल जाएगा कि कौन सा बॉलर कितने ओवर डाल रहा है। तो ये गाइस मैंने आपको लास्ट मैच का बता दिया। अब चलिए हम सबसे मेन स्टैट्स पर चलते हैं, यानी कि यहाँ पर पूरे सीरीज के स्टैट्स पर चलते हैं। तो ये सरे का सभी प्लेयर का फुल स्टैट्स प्लस इन्फो है। यहाँ पर जितने भी मैचेस सरे के प्लेयर्स खेले हैं इस टूर्नामेंट में, सभी मैचेस का एकदम अच्छे से स्टैट्स है गाइस, ठीक है। ये यहाँ पर बैटिंग का है और ये यहाँ पर बॉलिंग का है। अगर देखेंगे तो इनके लिए सबसे ज़्यादा रन किए हैं रियान पटेल ने गाइस। रियान पटेल का देखेंगे उन्होंने यहाँ पर आठ मैचेस में तीन सौ चौवन रन किए हैं, ठीक है। उसके अलावा टीम डेविड ने भी आठ की आठ मैच की छः इनिंग में ही 235 रन किए। स्टार्टिंग के मैच में तो इनको ज़्यादा बैटिंग से मौका नहीं मिला था, लेकिन अभी वो परफॉर्म अच्छा कर रहे हैं गाइस, ठीक है। मार्क स्टोनमैन भी अच्छा खेले हैं। उसके अलावा बॉलिंग का अगर देखेंगे तो यहाँ पर मोराइटी बहुत कमाल का इन्होंने बॉलिंग की है, आठ मैचेस में तेरह विकेटें इनके नाम पर है। और साथ में कॉनर मैकर जो कि एक यंग फास्ट बॉलर है, इन्होंने भी आठ मैच में सोलह विकेटें निकाली है, ठीक है। तो इन दोनों बॉलर पर आप ज़्यादा फोकस करिएगा। साथ में कैमरन स्टील का भी देख लीजिए, तीन मैच ही खेले हैं लेकिन नौ विकेटें निकाली है, तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा।
तो गाइस मैंने सरे के आपको सभी प्लेयर्स के स्टैट्स बता दिए। अब चलिए फटाफट से ग्लूकेस्टर शायर के सभी प्लेयर के हम फुल स्टैट्स प्लस इन्फो देख लेते हैं। ये भी गाइस यहाँ पर ये बैटिंग का है और ये यहाँ पर बॉलिंग का है गाइस, ठीक है। इसमें भी आपको कंप्लीट स्टैट्स मिलेगा। सबसे ज़्यादा रन अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर जेम्स टेलर ने किए हैं सात मैचेस में दो सौ पैंतालीस। उसके अलावा बेन चार्ल्सवर्थ ने छः मैचेस में दो सौ साठ सबसे ज़्यादा किए हैं और जेम्स टेलर ने सात मैच में दो सौ पैंतालीस किए हैं। बॉलिंग का देखेंगे तो बॉलिंग में गाइस यहाँ पर टॉम स्मिथ ने सात मैच में आठ विकेटें ली है, ग्रेम वैन वुरन ने सात मैच में ग्यारह विकेटें ली है, साथ में एक सौ पैंसठ रन भी किए ग्रेम वैन वुरन ने, तो ये अच्छे प्लेयर रहेंगे। जॉस सौ के नाम आठ विकेटें हैं, वरल के नाम सात विकेट है और यहाँ पर और प्लेयर्स के गाइस आप स्टैट्स यहाँ पर देख सकते हैं। तो गाइज स्टैट्स मैंने दोनों टीम के सभी प्लेयर्स का एकदम अच्छे से बता दिया। अब चलिए गाइज हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस करते हैं, साथ में प्लेयर्स के बारे में मैं एकदम अच्छे से आपको एक्सप्लेन भी करूँगा कि आपको किस प्लेयर को यहाँ पर ट्राई करना है और किस प्लेयर को यहाँ पर इग्नोर करना है। तो पहले विकेट कीपर सेक्शन से स्टार्ट करते हैं, जहाँ पर मैं आपको दो प्लेयर सजेस्ट करूँगा, जैमी स्मिथ और जेम्स बैरेसी, ठीक है। ये दो प्लेयर आपको खेलते दिखने चाहिए, ठीक है। जेम्स बैरेसी लास्ट मैच में वन डाउन आए थे, ठीक है, और उसके अलावा जेमी स्मिथ आते हैं थ्री डाउन, ठीक है। जेम्स बैरेसी के बारे में अगर मैं आपको बता दूं तो जेम्स बैरेसी अभी इंग्लैंड के लिए टेस्ट मैच में इन्होंने डेब्यू भी किया था, आपको अगर नहीं पता है तो न्यूजीलैंड के खिलाफ, भले ही उस मैच में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए थे, लेकिन प्लेयर गाइस टैलेंटेड है। इंग्लैंड के लिए अभी डेब्यू किया इन्होंने रिसेंट में, ठीक है। इनका रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है, फर्स्ट क्लास का भी, लिस्ट ए का भी, तो मैं इनके साथ जाऊंगा। ये वन डाउन बैटिंग करेंगे, ठीक है। इस टूर्नामेंट में ठीक ही खेले ये भी। उसके अलावा जेमी स्मिथ भी काफ़ी टैलेंटेड बैट्समैन है, विकेट कीपर बैट्समैन, कैप्टन भी है सरे के, तो आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं, वो भी टू या फिर थ्री डाउन आएंगे, ठीक है। तो ये आपके पास बहुत अच्छी ऑप्शन है। अब आते हैं बैटिंग सेक्शन पर गाइस, जहां पर जेम्स टेलर को मैं लूँगा, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट पिक बनते हैं गाइस। इन्होंने ग्लूकोस्टर शायर के ये टॉप सेकेंड रन स्कोरर हैं, लास्ट मैच नहीं खेले थे, लेकिन इस मैच में गाइज आपको खेलते दिख जाएंगे। नेक्स्ट मैं गाइज बेन चार्ल्सवर्थ को भी लूँगा, जो कि ग्लूकोस्टर शायर के टॉप रन स्कोरर हैं, अच्छे यंग प्लेयर हैं, इनको भी मैं लूँगा। उसके अलावा गाइज यहाँ पर मार्क स्टोनमैन को आप ले सकते हैं, जो कि ओपन करेंगे, अच्छा खेले हैं सरे के लिए। उसके अलावा गाइज यहाँ पर क्रिस डेंट ने लास्ट मैच में सेंचुरी मारा, उससे पहले ये नहीं चले थे, आप इनको भी ले सकते हैं, ओपन करेंगे। ये आपके लिए बहुत अच्छे ग्रैंड लीग के पिक है, ठीक है। ग्रैंड लीग के नंबर वन पिक आपके लिए इस मैच में क्रिस डेंट है, ठीक है, बहुत टैलेंटेड है, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। उसके अलावा गाइस अगर देखेंगे तो ज़्यादा कुछ ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पर हमें स्टोनमैन या फिर डेंट में से ही किसी एक को पिक करना है। मैं गाइस अभी के लिए यहाँ पर स्टोनमैन के साथ हूँ, आप डेंट को भी ले सकते हैं। अब आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन पर, जहाँ पर ग्रेम वैन वूरन को सबसे पहले हमें पिक करना है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ग्लूकोस्टर साइड के लिए टू डाउन बैटिंग करते हैं और साथ में गाइस इन्होंने विकेटें भी बहुत निकाली है, तो इनको हमें सबसे पहले लेना है।
उसके अलावा नेक्स्ट यहाँ पर रियान पटेल को मैं लूँगा, जो कि सरे के टॉप रन स्कोरर हैं, लगभग हर मैच में अभी तक अच्छा परफॉर्म किया है, ओपन करते हैं, सबसे मेन बैट्समैन में से एक है। उसके अलावा गाइस टिम डेविड को मैं यहाँ पर लूँगा, जिनका दो तीन मैच से रोल बढ़ गया है, ये बॉलिंग भी कर रहे हैं ऑफ स्पिन आकर, साथ में बैटिंग से भी ये कंट्रीब्यूट कर सकते हैं गाइस, ठीक है। तो इनको भी मैं लूँगा। गाइस यहाँ पर मैं आपको एक प्लेयर के बारे में बताने भूल गया, जो कि एक बहुत कमाल के टैलेंटेड प्लेयर है। इस प्लेयर का नाम है ऑली पॉप, जो कि मिडल ऑर्डर में आएंगे बैटिंग करने के लिए, वन डाउन आएंगे, तो ये बहुत अच्छे आपके लिए ग्रैंड लीग के पिक है, ठीक है। स्मॉल लीग के लिए भी मैं इनको सजेस्ट करूँगा कि आप ट्राई कर सकते हैं। ये मेरे हिसाब से आपके लिए number one top grand league की पिक है। ये इंग्लैंड के लिए टेस्ट मैचेस भी खेल चुके हैं, अभी भी स्क्वाड में थे लेकिन इन्हें रिलीज़ कर दिया गया है, तो काफ़ी ये प्रूव करना चाहेंगे गाइस, बहुत टैलेंट है इनमें, तो आप इनको जरूर ट्राई करिएगा। ये मेरे हिसाब से आपके लिए नंबर वन चॉइस है ग्रैंड लीग के लिए, ठीक है। नंबर टू आप डेंट को मान सकते हैं, तो ये बात का थोड़ा आप ध्यान रखिए। आप ऑली पॉप को स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हैं, बहुत कमाल के प्लेयर हैं। उसके अलावा ऑलराउंडर सेक्शन में गाइस यहाँ पर कैमरन स्टील ने तीन मैचेस में ही बहुत ज़्यादा विकेटें निकाली है, अभी मैंने आपको स्टैट्स दिखाया है, तो आप इनको ले सकते हैं। उसके अलावा रिकी क्लार्क काफ़ी अच्छे ऑलराउंडर है, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है इनको खेलने का, तो आप इनको भी ले सकते हैं। बैटिंग बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर सकते हैं। मैं अभी बॉलिंग सेक्शन पर जाऊँगा गाइस, जहाँ पर कॉनर मैकर को लूँगा और डैन मोराइटी को लूँगा। ये दोनों प्लेयर सरे के लिए टॉप विकेट टेकर हैं कॉनर मैकर, और सेकेंड टॉप विकेट टेकर है डैन मोराइटी, ठीक है। दोनों काफ़ी कमाल के विकेट टेकर बॉलर हैं गाइस, दोनों यंग प्लेयर हैं। कॉनर मैकर बहुत अच्छे फास्ट बॉलर हैं और मोराइटी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स हैं, ठीक है। तो दोनों को मैं लूँगा। उसके अलावा गाइस यहाँ पर देखिए, मुझे लेना तो है टॉम स्मिथ को, लेकिन क्रेडिट मेरे पास उतने नहीं है। क्रेडिट मेरे पास मात्र यहाँ पर 16.5 ही बचे हैं, तो मुझे उसी में लेना होगा प्लेयर। तो आप टॉम स्मिथ को ले सकते हैं, बहुत अच्छे प्लेयर हैं, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा जे जे सौ है, डैन वॉरल है, डैन वॉरल लास्ट मैच नहीं खेले हैं लेकिन इस मैच में वापस आ सकते हैं, ठीक है। मैट टेलर है जो कि एक अच्छे ऑप्शन है। एक्टिंसन है गाइस, काफ़ी अच्छे प्लेयर, ये भी अगर खेलते हैं तो मस्ट पिक आपके लिए बनेंगे। तो गाइस यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूजन है अभी के लिए। मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, मुझे यहाँ पर क्रेडिट मेंटेन करके अपना पिक करना पड़ेगा गाइस। तो गाइस मार्क स्टोनमैन को मैं ड्रॉप करूंगा यहाँ पर, ऑली पॉप को मैं सेलेक्ट करूंगा, ठीक है। आप ले सकते हैं स्टोनमैन को अगर आपको लेना हो तो, ठीक है। अब मेरे पास थोड़े क्रेडिट यहाँ पर बचते हैं, देन मैं गाइस यहाँ पर ले पाऊंगा साढ़े आठ क्रेडिट के दो बॉलर। तो मैं गाइस यहाँ पर वॉरल को लूँगा, जो कि मुझे उम्मीद है गोल्ड कोस्ट के लिए। ऑस्ट्रेलिया के लिए भी खेल चुके हैं गाइस, बिग बैश लीग में आपने इनको खेलते देखा होगा, काफ़ी अच्छे विकेट टेकर बॉलर हैं, मैं इनको लूँगा। अब लास्ट बॉलर में थोड़ा सा कंफ्यूजन है गाइस, ठीक है। मुझे लेने का मन तो पूरा टॉम स्मिथ को है, लेकिन क्रेडिट मेरे पास नहीं है। आपके पास अगर क्रेडिट बचता है तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं।
है। यहाँ पर गाइस दो तीन आपके पास अच्छे ऑप्शन है। मैट टेलर है जो कि बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, साथ में अच्छे बॉलर भी है मीडियम फास्ट, ठीक है। उसके अलावा मैट डन भी ठीक है, लेकिन मैं आपको जॉश शॉ और मैट टेलर में से किसी एक को पिक करने को कहूँगा, ठीक है गाइस। इन दोनों में से आप किसी एक को पिक करिए, आपको जिसे लेना हो आप ले सकते हैं। मैं अभी के लिए जॉश शॉ के साथ हूँ, ठीक है। ये ज़्यादा विकेट टेकर बॉलर मुझे लगता है मैट टेलर के मुकाबले, लेकिन मैट टेलर का एडवांटेज ये है कि ये बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपके लिए नंबर थ्री ग्रैंड लीग के पिक बनते हैं, ठीक है। तो आप इनका ध्यान रखिएगा। उसके अलावा मैट डन भी आपके लिए यहाँ पर नंबर फोर ग्रैंड लीग के पिक बनते हैं, ठीक है। तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा। साथ में गाइस रिकी क्लार्क का भी ध्यान रखिएगा, ये भी आपके लिए ग्रैंड लीग के बहुत अच्छे पिक है, ठीक है। तो ग्रैंड लीग के पिक्स जो आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी है वो है गाइस यहाँ पर ऑली पॉप। ऑली पॉप को तो आप स्मॉल लीग में भी ले सकते हैं। क्रिस डेंट है, ठीक है, ये दो हो गए। उसके अलावा रिकी क्लार्क हो गए, ये तीन प्लेयर हो गए जिनको आपको मस्ट ट्राई करना है। उसके अलावा मैट टेलर है, ये चौथे पिक हो गए, ठीक है। और उसके अलावा कुछ टीम्स में आप मैट डन को ट्राई कर सकते हैं। तो ये आपके लिए कुछ ग्राइंडिंग की पिक्स है इस मैच के लिए, आप इन्हीं पर फोकस करके इन सबको ग्राइंडिंग में रोटेट कर सकते हैं गाइस। तो ये अभी के लिए टीम का प्रीव्यू बनता है, जिसमें कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की अगर ऑप्शन की मैं बात करूं तो यहाँ पर ग्रेम वैन वुरन बहुत अच्छे ऑप्शन है, रियान पटेल हैं जो कि बैटिंग से बहुत कमाल के फॉर्म में है, आप चार्ल्सवर्थ को भी जरूर ट्राई कर सकते हैं। टीम डेविड का फॉर्म बहुत कमाल का अभी दो मैच से चल रहा है, तो आप उनको भी ट्राई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये चार जो है ये आपके लिए स्मॉल लीग के अच्छे ऑप्शन है, ठीक है। इन चारों को स्मॉल लीग में आपको ट्राई करना है। मुझसे पूछेंगे मेरे कैप्टन ग्रेम वैन वुरन बनते हैं और वाइस कैप्टन मेरे टीम डेविड है। आप यहाँ पर रियान पटेल या फिर बेन चार्ल्सवर्थ को भी कर सकते हैं गाइस, ठीक है। ग्रैंड लीग के लिए जो आपको कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की सबसे बेस्ट ऑप्शन है, नंबर वन है ऑली पॉप। बहुत हंगरी होंगे तो ये बहुत अच्छा कर सकते हैं गाइस, हो सकता है सेंचुरी भी मार जाए ऑली पॉप, तो आप इनका ध्यान रखिएगा, ठीक है। नंबर वन ग्रैंड लीग की कैप्टनसी की ऑप्शन ऑली पॉप है, इनका आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा और आपको अगर प्लेयर को ट्राई करना है देन गाइज आप यहाँ पर कॉर्नर मैकर को ट्राई कर सकते हैं और डैन मोराटी को ट्राई कर सकते हैं। ये दोनों बॉलर भी काफ़ी अच्छे फॉर्म में हैं, तो आप इनको भी ग्रैंड लीग की टीम्स में कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं गाइज। तो ये गाइज अभी के लिए टीम है, इसमें डेफिनेटली चेंजेस होने वाली है। जो आपको final team अपडेट मिलेगी वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगी, तो वहाँ पर ज्वाइन करना ना भूलें। गाइज आपको कैसे ज्वाइन करना है हमारे टेलीग्राम चैनल पर, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। गाइस जैसे ये वीडियो आप देख रहे हैं तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको पहला लिंक ही हमारे टेलीग्राम चैनल का मिलेगा। आप उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे हमारे टेलीग्राम पर आ जाएंगे। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, final team update आपको यहीं पर मिलेगी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए ज्वाइन करना। मैं गाइज यहाँ पर ग्रैंड लीग की आपको थर्टीन टीम्स भी प्रोवाइड करता हूँ, काफ़ी बार तो और ज़्यादा मैं प्रोवाइड करता हूँ। तो गाइज आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आपको मेरी फाइनल टीम देखनी है तो, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए ज्वाइन करना। यहाँ पर मैं, मैं आपको मैक्सिमम मैचेस की टीम्स देता हूँ, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं गाइज, ठीक है। एकदम फ्री में आपको टीम्स मिलती है, तो आप एकदम ज्वाइन कर सकते हैं गाइस, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए ज्वाइन करना। कोई नया प्लेयर भी खेलता है तो उसके बारे में भी मैं आपको स्टैट्स यहाँ पर शेयर कर दूंगा, तो आप ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। उसके अलावा गाइस कुछ कमाल की तीन fantasy ऐप्स का आपको लिंक मिल जाएगा। तीनों ऐप्स बहुत कमाल की है, तीनों ऐप्स मैं खेलता हूँ और बहुत अच्छी अर्निंग भी करता हूँ। और तीनों एप्लीकेशन में गाइस आप फ्री में भी खेल सकते हैं, ठीक है। पहला एप्लीकेशन में तो आप हर मैच में 100% बोनस यूज़ करके खेल सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा गॉप्स्की में भी आपको डेली यहाँ पर गिव अवे मिल ही जाती है, फैन अड्डा में भी आपको गिव अवे मिलती है। तो तीनों बहुत कमाल की एप्लीकेशन है, तो तीनों को आप ट्राई कर सकते हैं। तीनों का आपको लिंक यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उस पर क्लिक कर कर डाउनलोड करिए। और ध्यान रखिए, डाउनलोड करने के बाद साइन अप करते वक्त कोड जो है हमारा SK11EXPERT, उससे ज़रूर यूज़ करिए ताकि आपको सभी ऐप्स में बोनस मिल जाएगा गाइस, ठीक है। तो आप ध्यान रखिएगा इस बात का। अब जरूर गाइस तीनों fantasy ऐप्स को ट्राई करिए, तीनों बहुत कमाल की एप्लीकेशन है, आप बहुत अच्छी अर्निंग कर पाएंगे। तो बस गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन करना बिल्कुल भी आप ना भूलें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल आइकन को भी ऑन कर सकते हैं ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।